हेलो बेटा, तो फाइनली वो दिन आ ही गया NEET 23 का एग्ज़ाम डे, जिसका आपको काफ़ी टाइम से इंतज़ार था, जिसके लिए आपने काफ़ी टाइम से मेहनत करी है। बिल्कुल इतनी सारी एनसीईआरटी पढ़ी है, इतने सारे मॉक किए हैं, इतने सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस किए, इतने सारे जो है सेक्रीफाइसेस करें। तो फाइनली अब वो एग्जामिनेशन डे आ गया है। अब आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है, वो ये है कि एग्ज़ाम के एक दिन पहले रात तक जागना नहीं है, सुबह तक जाग के पढ़ रहे हैं ऐसा नहीं करना है। एक प्रॉपर सात आठ घंटे की नींद लेकर जानी है ताकि आपका ब्रेन उस टाइम अच्छे से फंक्शन कर पाए। लंच थोड़ा लाइट लेके जाना है, बहुत ज़्यादा खा के नहीं जाना है, नहीं तो एग्जामिनेशन में नींद आने लगेगी। Try to keep a bottle along with you कि पानी पीते जाओ, you can keep yourself hydrated. Fruits वगैरह खा के, बिल्कुल काजू किशमिश खा के अच्छे से पेपर देने जाना एंड बहुत खुशी से पेपर देने जाना, बहुत कॉन्फिडेंस से पेपर देने जाना। हमने एक साल दो साल मेहनत करी है, अब उस मेहनत को मार्क्स में कन्वर्ट करने का टाइम आ गया है। इसीलिए आप अगर अच्छे मूड से पेपर देने जाते हो, आप कॉन्फिडेंटली पेपर देने जाते हो, आप समझदारी से ओ एम आर फिल करते हो, आप अच्छा टाइम मैनेजमेंट करते हो, तो आप बहुत अच्छा परफॉर्म करोगे, भरोसा रखो। पेपर ईजी आएगा, N C E R T based ही आएगा, बस हमें अच्छे से करना है, वहाँ पर हमें डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है। एक क्वेश्चन कभी नहीं बन पा रहा है तो घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना है, आगे के क्वेश्चंस बन जाएंगे। इस चक्कर में आगे का पेपर हमको कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर देना है, ठीक है। जो क्वेश्चन नहीं बन रहा है उस पर ऐसा नहीं है दस पंद्रह बीस मिनट लगा दिया है, इतना टाइम हमारे पास नहीं है, हम आगे का क्वेश्चंस करने लग जाएंगे। वहाँ पे किसी क्वेश्चन के पीछे जिद मत करने लगना, बिल्कुल टाइम पर जाना। मैंने आपको ड्रेस कोड समझा दिया है, मैंने आपको ये बता दिया है कि एग्जामिनेशन हॉल में क्या-क्या लेके जाना है। उन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अच्छे से एग्जामिनेशन देने बेटा आप लोगों को जाना है, ठीक है। और एग्ज़ाम में एक चीज़ बहुत ध्यान रखना कि अगर कोई चीज़ आपको नहीं बन रही है तो हो सकता है वो बाकी बच्चों को भी नहीं बन रही है। मेरा पूरा बात कहने का सिर्फ एक ही मतलब है कि कॉन्फिडेंस रखना, बहुत एक्टिवली अच्छे से पेपर करना। और कभी-कभी ऐसा होता है कि हम एंजाइटी या डर में जो आता है वो भी नहीं कर पाते हैं। मैं नहीं चाहती कि कोई भी बच्चा मुझे आके एग्ज़ाम के बाद ये बोले कि मैम मुझे आता था पर मैं डर में भूल गया या भूल गई, इसीलिए डरना मना है, ठीक है। एंड डर के आगे जीत है, तुम्हें तो पता ही है। तो तुम्हारी प्रणाली मैम की तरफ से तुम्हें बहुत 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 सारी विशेस कि आपका पेपर बहुत अच्छा हो, आप वही पेपर में आए जो आप लोगों को आता हो। ऑल the best. आपने जो सोचा है उससे ज़्यादा मार्क्स आए, उससे ज़्यादा बढ़िया पेपर आए। टाइम बहुत अच्छे से मैनेज करना, स्टार्टिंग का टाइम से ही एक्टिवली पेपर करना, आखिरी में नहीं तो टाइम नहीं मिलेगा। हर सेक्शन के बाद ओ एम आर फिल कर लेना, ऐसा मत सोचना कि आखिरी में बैठ के हम ओ एम आर फिल करेंगे। तो मेरी तरफ से ऑल the best आप सभी को, एंड आपका पेपर बहुत अच्छा होगा। एंड I am waiting कि कब आके तुम मुझे बताओगे कि हमारा पेपर बहुत अच्छा हुआ है एंड हमारे सिक्स एट्टी, सिक्स नाइन्टी ऐसे मार्क्स आ रहे हैं, बायो में फुल आ रहे हैं, ठीक है। ऑल the best बेटा, good luck, God bless you.